Entrepreneur क्या है?
ऐसी कहानी सुने अब हिंदी में तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन तो दबाना ना भूले।
आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जो अपनी ज़िंदगी में कुछ अलग और हटकर करना चाहते हैं। आज हम जानेंगे कि Entrepreneur क्या होता है और एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है, साथ ही जानेंगे कि Entrepreneur बनने के लिए किसी व्यक्ति में किन विशेषताओं का होना जरूरी होता है। वैसे तो हर कोई अपनी ज़िंदगी में कुछ अलग करना चाहता है, परंतु सफलता हर किसी को प्राप्त नहीं होती है। हर कोई धीरूभाई अंबानी नहीं बन सकता, पर वो कहते हैं ना, अगर किसी चीज़ को शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसे तुमसे मिलाने की साजिश में लग जाती है। Entrepreneurs लोगों की बस यही खास बात होती है जो उन्हें दूसरों से अलग बनाती है। यह लोग उन चीज़ों के बारे में नहीं सोचते जो उनसे छूट गया, यह तो उन चीज़ों के बारे में सोचते हैं जिनको वह पकड़ सकते हैं। ये हमेशा पॉजिटिव और पॉजिटिव रहते हैं, नेगेटिव चीज़ों को इग्नोर करते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं। What is entrepreneur? Entrepreneur क्या होता है? Entrepreneur एक ऐसा व्यक्ति या फिर एक ऐसा आम इंसान होता है जो एक छोटे से आइडिया पर काम करके उसे बहुत बड़े बिजनेस में बदल देता है। Entrepreneur आइडिया पर अलग तरीके से काम करते हैं जिससे वह बड़े बिजनेस में तब्दील हो जाता है। यह लोग अपने आइडिया पर बहुत मेहनत से काम करते हैं। इस बात को समझाने के लिए मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ। एक ऐसा इंसान जो अपने काम को किस रोड पर ठेला लगाकर शुरू करता है और उस काम को एक दिन एक बड़े होटल में बदल देता है। Entrepreneur बनना बहुत आसान नहीं होता। Entrepreneur बनने के लिए बहुत मेहनत और सब्र की ज़रूरत होती है। ऐसे लोग दूसरे लोगों के लिए मोटिवेशनल और इंस्पिरेशन बन जाते हैं। अगर मैं दूसरे शब्दों में कहें तो Entrepreneur वो व्यक्ति होते हैं जो अपने सपनों को हकीकत की ज़मीन पर बिल्कुल रूबरू उतार देते हैं। What is entrepreneurship? Entrepreneurship क्या होती है? एक ऐसा आइडिया पर काम करते हैं उसे एक बड़े बिजनेस में तब्दील कर देना जिससे उस बिजनेस को बहुत फ़ायदा होता है, वही एंटरप्रेन्योरशिप कहलाता है। यह लाइनें पढ़कर आपको लग रहा होगा कि एंटरप्रेन्योरशिप बहुत आसान है, परंतु ऐसा बिल्कुल नहीं है। यह जितना सरल और आसान लग रहा है या उतना ही कठिन है। इसमें सालों साल लग जाते हैं तब जाकर एक बड़ा बिजनेस में बदला जाता है। आप ज़रा सोच कर देखो, किसी भी बिजनेस को जीरो से शुरू करके उसे टॉप पर पहुंचाना कितना मुश्किल काम है। पर वह कहते हैं ना कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इंडिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने ऐसे कठिन कामों को बहुत आसान बना दिया। अगर मैं उन सबका नाम बताने लग जाऊं तो वह लिस्ट काफ़ी लंबी है। How to and become entrepreneur important skills. एक, आपके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए। दो, आपके सोचने का तरीका थोड़ा अलग होना चाहिए। तीन, हर प्रॉब्लम को सॉल्व करने की क्षमता आपके अंदर होनी चाहिए। चार, सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए। पाँच, फेल होने का डर आपके अंदर नहीं होना चाहिए। छः, जिस काम को करने वाले हो या फिर करना चाहते हो उस काम की पूरी नॉलेज आपको होनी चाहिए।
सात, टारगेट प्राप्त करने की क्षमता आपके अंदर होनी चाहिए। आठ, आपका एम साफ होना चाहिए कि आपको करना क्या है। नौ, आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह पर फोकस करना चाहिए। दस, आपको समय समय पर रिस्क लेना भी आना चाहिए। ग्यारह, अपने लक को ज़्यादा अहमियत ना देते हुए अपनी मेहनत पर विश्वास रखना चाहिए। बारह, आप जो काम करें या फिर करना चाहते हैं उस पर आपको पूरी तरह विश्वास होना चाहिए। अगर आप सोच रही हैं कि यह विशेषताएं आपके अंदर नहीं है तो मैं आपको बता दूं, यह सारी विशेषताएं अपने अंदर पैदा करनी पड़ती है। किसी भी व्यक्ति के पैदा होते ही यह सारी विशेषताएं उसके अंदर अपने आप नहीं आती। जब आप समय के साथ चलते हैं और अपने काम को पूरी मेहनत और लग से करते हैं तब यह सारी की सारी खूबियाँ आपके अंदर अपने आप आ जाती है। आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो उसे सोशल मीडिया पर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और आप कोई सवाल है तो हमें कमेंट करें। हर जानकारी अपनी भाषा हिंदी में सरल शब्दों में प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, जहां आपको सही बात पूरी जानकारी के साथ प्रदान की जाती है। हमारे YouTube channel को लाइक करें। यहाँ ये कहानी समाप्त होती है। धन्यवाद।